सुप्रभात बच्चों, आप सभी का संस्कृत की प्रथम कक्षा में स्वागत है। आज हम संस्कृत के प्रथम पाठ सुभाषितानी का अध्ययन करेंगे। इसमें आपको कुछ श्लोक दिए गए हैं, जिसमें से इस भाग में हम सिर्फ़ तीन श्लोकों का अध्ययन करेंगे। तो प्रथम श्लोक है पृथ्वी व्याम त्रीणि रत्नानि जलमननं सुभाषितम् मूढ़े पाषाणे खण्डेषु रत्न संज्ञा विधीयते। अर्थात पृथ्वी व्याम, धरती पर, पृथ्वी मतलब धरती, पृथ्वी पर त्रिणी, तीन, रत्नानी रत्न, जल मननम, जल और अन्न, सुभाषितम, सु अच्छा भाषितम भाषा या विचार, अच्छी भाषा या अच्छे विचार। पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और अच्छे विचार। मूढ़े, लेकिन जो मूर्ख व्यक्ति हैं, पाषाण खंडेशु, पाषाण पत्थर, खंड टुकड़े, पाषाण खंडेशु रत्न संज्ञा विधीयते विधीयते अर्थात समझना। पृथ्वी पर तीन रत्न हैं, जल, अन्न और अच्छे विचार। लेकिन जो मूर्ख व्यक्ति होते हैं, पाषाण खंडेशु पत्थर के टुकड़ों को रत्न संज्ञा, रत्न समझ लेते हैं। पत्थर के टुकड़े जैसे हीरा, मोती, इन सब चीज़ों को। लेकिन जो वास्तविक रत्न है, वो आपके जल, अन्न और अच्छे विचार हैं। द्वितीय श्लोक, सत्येन धारिते पृथ्वी, सत्येन तपते रविः, सत्येन वाति वायुश्च सर्वं सत्ये प्रतिष्ठितम्। अर्थात सत्येन, सत्य, धारिते धारण करना, पृथ्वी धरती। जो हमारी पृथ्वी है उसने सत्य को धारण कर रखा है। जो सत्य है, सत्य से पृथ्वी चल रही है। सत्येन तपते रवि, रवि अर्थात सूरज। तो सूरज के तप में भी सत्य है। सत्येन वाती वायुश्च, वायुश्च वायु में भी, वायु में भी सत्य बहता है। वायु के साथ साथ सत्य बहता है। सर्वम, सर्वम अर्थात सारी जगह। सत्य प्रतिष्ठितम, प्रतिष्ठितम मतलब स्थित होना। सत्य को हमारी पृथ्वी ने धारण कर रखा है। सूरज के तेज में, सूरज के तप में भी सत्य विराजमान है। वायु के वेग में भी सत्य है। सर्वम सत्य प्रतिष्ठितम, चारों ओर सत्य ही सत्य है। अर्थात हमारी पृथ्वी, हमारा पूरा संसार सत्य पर टिका हुआ है।
तृतीय श्लोक। दाने तपसी शौर्ये च विज्ञाने विनये नये विस्मयो नहीं कर्तव्यो बहुरत्ना वसुंधरा। अर्थात दाने, दान में, दान करना, दान में, तपसी, तप में, शौर्य शौर्य में, च च अर्थात और, विज्ञाने, विज्ञान में, विनय विनय अर्थात नम्रता में, विनम्रता में, नई नीति में, अर्थात दान में, तप में, शौर्य में और विशेष विज्ञान में, नम्रता में, नीति में, विस्मयो नहीं कर्तव्यो। कर्तव्यो करना या कर्तव्य, विस्मयो आश्चर्य नहीं। हमें इन सारी चीज़ों के ऊपर आश्चर्य नहीं करना चाहिए। बहुरत्ना वसुंधरा वसुंधरा अर्थात पृथ्वी, हमारी धरती, बहुरत्ना। ऐसे कई रत्न हमारे पृथ्वी पर हैं तो हमें इन सब चीज़ों के ऊपर आश्चर्य नहीं करना चाहिए। तो आप सभी को ये तीनों के तीनों श्लोक समझ में अच्छे से आ गए होंगे। आप सभी का आज का होमवर्क है कि आपको जिस तरीके से मैंने इन श्लोकों को पढ़ा है, इन्हें याद करके किसी भी एक श्लोक को, इन तीनों में से किसी भी एक श्लोक को याद करके उसके अर्थ को वीडियो में याद करके ग्रुप में भेजना है। तो धन्यवाद।